Hello guys, welcome to Soni online classes. आज इस वीडियो में मैंने टॉपिक लिया है D.N. Majumdar के बारे में। डिस्कस करेंगे इस वीडियो में कि उनका जन्म कब हुआ, डेथ कब हुआ, उनका इंट्रोडक्शन क्या था, उनका कंट्रीब्यूशन क्या क्या था एंथ्रोपोलॉजिकल फील्ड में। D.N. Majumdar, जिनका पूरा नाम धीरेन्द्र नाथ मजुमदार था एंड इनका जो जन्म है वो 1903 में हुआ था और डेथ किए थे 1960 में। थर्ड जून 1903 ईस्वी में बिहार राज्य की राजधानी पटना में इनका जन्म हुआ था। इनकी माँ का नाम कुसुम कुमारी और पिता का नाम रेवती रमन मजुमदार था। टेंथ और ट्वेल्थ इन्होंने ढाका सरकारी विद्यालय से प्राप्त किया था एंड ग्रेजुएशन इन्होंने यूनिवर्सिटी कॉलेज कलकत्ता 1922 में किया था एंड पीजी कलकत्ता यूनिवर्सिटी से मानवशास्त्र विषय में इन्होंने 1924 में जो एग्ज़ाम दिए थे वो फर्स्ट डिवीज़न से किए थे। इसी वर्ष ये छोटा नागपुर झारखंड आए। यहाँ इनकी भेंट शरद चंद्र राय से हुई। श्री राय ने इन्हें मानवशास्त्रीय अध्ययन के लिए उत्साहित किया। 1926 ईस्वी में इन्हें कोलकाता विश्वविद्यालय द्वारा मानवशास्त्रीय अनुसंधान हेतु प्रेमचंद छात्रवृत्ति प्रदान की गई। इसी आधार पर इन्हें झारखंड राज्य के कोल्हान यानी पश्चिमी सिंहभूम की हो जनजाति के ऊपर शोध कार्य संपन्न किया। 1928 ईस्वी में इनकी नियुक्ति लखनऊ विश्वविद्यालय के अर्थशास्त्र और समाजशास्त्र विभाग में आदिम अर्थशास्त्र के व्याख्याता के रूप में हुआ। 1933 ईस्वी में ये मानवशास्त्र में अध्ययन करने कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी लंदन चले गए। फिर 1937 ईस्वी में इन्हें कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय द्वारा पीएचडी की उपाधि प्रदान की गई। 1938 में लाहौर में आयोजित अखिल भारतीय विज्ञान कांग्रेस के मानव विज्ञान शाखा का अध्यक्ष इन्हें बनाया गया। 1946 ईस्वी में लखनऊ विश्वविद्यालय द्वारा इनको रीडर बनाया गया। 1947 ईस्वी में इन्हें मानवशास्त्रीय पत्रिका ईस्टर्न एंथ्रोपोलॉजी की स्थापना की। 1960 में इनको लखनऊ विश्वविद्यालय द्वारा कला संकाय का संकाध्यक्ष बनाया गया, मीन्स आर्ट फैकल्टी का इन्हें एचओडी बनाया गया। इनका डेथ थर्टी फर्स्ट मई 1960 ईस्वी में हो गया था। अब इनकी बात हम करेंगे कंट्रीब्यूशन के बारे में, यानी योगदान के बारे में कि एंथ्रोपोलॉजी के फील्ड में यानी मानव शास्त्र के फील्ड में इनका क्या क्या कंट्रीब्यूशन रहा है। फर्स्ट कंट्रीब्यूशन था इनका सांस्कृतिक मानव शास्त्र में योगदान, नेक्स्ट शारीरिक मानव शास्त्र में योगदान, नेक्स्ट ग्राम अध्ययन में योगदान, नेक्स्ट जाति प्रथा एवं संप्रेषण अध्ययन में योगदान, नेक्स्ट नगरीय मानव शास्त्र में योगदान, नेक्स्ट प्रागे प्रागैतिहासिक पुरातत्व शास्त्र में योगदान। फर्स्ट जो पॉइंट है सांस्कृतिक मानव शास्त्र में इनका क्या क्या कंट्रीब्यूशन रहा है, तो ये सांस्कृतिक मानव शास्त्र को मानव के क्रियाकलापों का अध्ययन मानते थे। एग्जाम्पल के लिए इन्होंने भाषा, धर्म, जादू, कला, समूह, संगठन, संस्था, सेवा इत्यादि दिया है। एंड इनका जो इसके ऊपर जो ये कंट्रीब्यूशन रहा है सांस्कृतिक मानव शास्त्र के फील्ड में, तो ये बुक जब आप पढ़ेंगे a tribal in transition a study in culture pattern 1937 इसमें पब्लिश हुई थी। एंड नेक्स्ट बुक इनका the fortunes of primitive tribes जो कि 1944 में हुई थी। ये बुक पढ़ने से आपको पता चलता है कि सांस्कृतिक मानव शास्त्र में इनका क्या क्या कंट्रीब्यूशन रहा है। इन्होंने हो जनजाति के ऊपर सर्वप्रथम 1937 ईस्वी में पुस्तक का प्रकाशन किया था। हो जनजाति के साथ ये तीन वर्ष रहे। जब हो जनजाति पर इन्होंने रिसर्च ये कर रहे थे तो उन्हें फील्ड एरिया में थ्री इयर्स अपना टाइम वहाँ पे स्पेंड करना पड़ा था। बारह साल के बाद फिर ये हो जनजाति का अध्ययन किए और उनकी पुस्तक 1950 में प्रकाशित हुई। इस पुस्तक में इन्होंने जनजाति के ऊपर खानों, कारखानों और युद्ध के प्रभावों का उल्लेख किया है। जब आप ये बुक पढ़ेंगे तब आपको पता चलेगा कि हो जनजाति से रिलेटेड डेप्थ नॉलेज आपको मिलेगी। नेक्स्ट उनका कंट्रीब्यूशन शारीरिक मानव शास्त्र में योगदान, यानी फिजिकल एंथ्रोपोलॉजी में भी उनका कंट्रीब्यूशन अच्छा खासा रहा है। शारीरिक मानव शास्त्र में भी इनका महत्वपूर्ण योगदान रहा है। इन्होंने यूपी, गुजरात, पश्चिम बंगाल में मानव मितीय तथा सीरम संबंधी अध्ययन किया था, स्टडी किया था। इसके साथ ही झारखंड राज्य की हो जनजाति और एमपी की गोंड जनजाति का भी सीरम सर्वेक्षण किया था, यानी सीरम सर्वे इन्होंने किया था। सीरम स्टडी के आधार पर इन्होंने यूपी की जनसंख्या का आनुवंशिक संबंध पंजाब और बंगाल से दर्शाने का प्रयास किया है। यूपी की जनसंख्या का अध्ययन कर उन्होंने दर्शाया कि जातियों के मध्य उच्च एवं निम्न स्थान की भावना का आधार जीवमितीय भी है। इन्होंने अपनी पुस्तक races and culture of India जो कि 1944 में पब्लिश हुई थी, इसमें इन्होंने प्रजाति को परिभाषित करते हुए कहा कि प्रजाति लोगों का एक ऐसा समूह होता है, एक ऐसा ग्रुप होता है जिसके सदस्य सामान्य भौतिक या शारीरिक विशेषता दर्शाते हैं तथा उसके आधार पर अपने आप को दूसरी प्रजाति से अलग करते हैं। इन्होंने प्रोटो ऑस्ट्रेलॉयड प्रजाति को भारत के सबसे आरंभिक निवासी माना है। शारीरिक मानव शास्त्र के क्षेत्र में इनका भारतीय शिशुओं के ऊपर या बच्चों के ऊपर कैसे उनकी वृद्धि हो रही है, इसके ऊपर अध्ययन भी एक महत्वपूर्ण योगदान माना जाता है। अपनी मृत्यु के समय में ये यूपी की आपराधिक जनजातियों के मध्य रक्त समूह का अध्ययन कर रहे थे, यानी कि ब्लड ग्रुप पे ये स्टडी कर रहे थे। नेक्स्ट इनका कंट्रीब्यूशन है ग्राम अध्ययन में योगदान, यानी कि गांव के ऊपर भी इनका अच्छा खासा कंट्रीब्यूशन रहा है। इन्होंने जानने का कोशिश किया कि इंडिया में जो मैक्सिमम जो गांव होते हैं, जो विलेज होते हैं, ग्राम होते हैं, उनमें किस तरह का कल्चर, सिविलाइजेशन, एटमॉस्फेयर पाया जाता है। इन्होंने लखनऊ के समीप एक मोहन नामक गांव का अध्ययन किया, अपना फील्ड एरिया चूज़ किया। मोहन जो कि एक गांव का नाम है, लखनऊ यानी यूपी, उत्तर प्रदेश। इस अध्ययन के आधार पर इन्होंने अपनी पुस्तक caste and communication in Indian village का प्रकाशन किया 1958 में। इसके बाद इन्होंने मिर्जापुर, जो कि वो भी यूपी में है, के समीप एक चितौरा नामक गांव का अध्ययन किया था। इस पुस्तक का प्रकाशन 1960 में हुआ था। इस पुस्तक का शीर्षक चोर का एक गांव था। इन पुस्तकों में ग्राम जीवन के समस्त पहलुओं का विवरण आपको मिलता है अगर आप ये बुक रीड करते हैं तो।
नेक्स्ट जो इनका कंट्रीब्यूशन है, जाति प्रथा एवं संप्रेषण अध्ययन में योगदान। इन्होंने अपनी पुस्तक caste and communication in an Indian village जो कि 1958 में पब्लिश हुई थी, इसमें यह दर्शाया है कि ग्राम समुदाय में जाति प्रथा एक सच्चाई है, एक रियलिटी है। जाति प्रथा में एक ही गांव में रहने वाली जातियों का स्थान एक समान नहीं रहता है। अपने स्थान के अनुसार ही विभिन्न जातियां आपस में व्यवहार करती हैं। विभिन्न स्थान वाली जातियां अपने पद एवं स्थान के अनुसार ही एक दूसरे के लिए संबोधन शब्दों का प्रयोग करती है। संबोधन शब्दों का उच्चारण में ही किसी जाति का ग्राम्य स्थान का पता चल जाता है। नेक्स्ट इनका कंट्रीब्यूशन है नगरीय मानव शास्त्र में योगदान। इनके अनुसार नगर केवल जनसंख्या घनत्व ही नहीं दर्शाता है, बल्कि प्रत्येक नगर की एक सामाजिक रूप रेखा भी होती है। इस रूप रेखा के विकास का अपना इतिहास होता है। यह इतिहास दर्शाता है कि विभिन्न मानव जाति समूह का आगमन किन किन कारणों से तथा किन किन कालों में हुआ, किन किन रीजन से हुआ है एंड कब कब हुआ, उनका ड्यूरेशन, उनका पीरियड, उनका एरा। उनके द्वारा कौन कौन सी पेशा यानी कि ऑक्यूपेशन अपनाई गई, एक ही स्थान पर रहने वाले एक ही मानव जाति के परिवारों और विभिन्न मानव जातियों के बीच सामाजिक संबंध किस प्रकार बना रहता है, नगरीय जीवन शैली अपनाने से कौन कौन सी सामाजिक समस्याएं उत्पन्न हुई हैं, नगरीय जाति व्यवस्था, धर्म व्यवस्था, परिवार व्यवस्था, नातेदारी व्यवस्था तथा राजनीतिक व्यवस्था कैसे कार्य करती है। नेक्स्ट जो उनका कंट्रीब्यूशन था प्रागैतिहासिक मानव शास्त्र के फील्ड में, इन्होंने गोपाला शरण के साथ मिलकर एक पुस्तक लिखी जिसका नाम है प्रागैतिहास। यह पुस्तक छात्रोपयोगी है तथा प्रागैतिहास के ऊपर हिंदी माध्यम से लिखी गई पुस्तक है, तो स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी यूजफुल है ये वाली बुक। तो गाइस फिर मिलते हैं न्यू वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। जय हिंद।